Hello everyone, welcome to learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम Class8 Science की बुक का chapter 15 Some Natural Phenomena देखने वाले हैं। तो देखिए, क्लास सेवेंथ में हम लोगों ने विंड्स के बारे में, स्टॉर्म्स और साइक्लोन्स के बारे में पढ़ा था। हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि साइक्लोन्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज करते हैं ह्यूमन लाइफ को और प्रॉपर्टी को। हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से हम लोग खुद को बचा सकते हैं साइक्लोन से कुछ हद तक। इस चैप्टर में हम लोग दो और डिस्ट्रक्टिव Natural Phenomena के बारे में बात करेंगे। डिस्ट्रक्टिव Natural Phenomena मतलब जिनसे हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। ये है लाइटनिंग और अर्थक्वेक। तो बिजली गिर जाती है और जो भूकंप आता है उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। हम लोग ये भी देखेंगे किस तरीके से जो डैमेज होता है, डिस्ट्रक्शन होता है, उसको कम किया जा सकता है। तो लाइटनिंग क्या होता है? आप लोगों ने स्पार्क्स देखे होंगे, जैसे कि जो इलेक्ट्रिक पोल होते हैं, खंभे होते हैं, उस पर कई बार स्पार्किंग हो रही होती है ना, जब वायर लूज़ हो जाते हैं तब होता है। This phenomena is quite common when wind is blowing and shaking the wires. तो ये फिनोमिना मतलब फायर, जो वायर्स हैं उसमें जो है चिटकारी जैसी आवाज़ आने लगती है, स्पार्क होते हैं। जब हवा चल रही होती है तो वायर जो है उसकी वजह से लूज़ हो जाते हैं। आप लोगों ने स्पा-, स्पार्क्स टाइप के देखे होंगे जब सॉकेट जो होते हैं वो लूज़ हो जाते हैं। Lightning is also an electric spark but on a huge scale. तो जो लाइटनिंग होती है, जो बिजली कड़कती है, वो भी एक स्पार्क ही होता है, बट एक काफ़ी बड़े स्केल पर वो हो रहा होता है। एंशिएंट टाइम में, पुराने समय में लोग अंडरस्टैंड नहीं कर पाते थे कि ये जो भाई बिजली चमक रही है, बिजली गिर रही है, ये सब क्या होता है, ये सब क्यों होता है। इसलिए वो लाइटनिंग से बहुत ज़्यादा डरते थे और कहते थे कि भाई ये तो रेथ ऑफ गॉड है, आ, मतलब भगवान जो है वो उनसे नाराज़ हैं, इस वजह से बिजली गिर रही है। Now of course we understand that lightning is caused by the accumulation of charges in the clouds. तो लाइटनिंग जो बिजली कड़कती है या जो बिजलियाँ गिरती हैं वो कैसे होती है? बहुत सारे जो चार्ज होते हैं, पॉजिटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज, ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं, इसकी वजह से बादलों में, जो है कड़कन होती है और लाइटनिंग होती है। We need not be afraid of lightning. हमें लाइटनिंग से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, but we have to take precautions to protect ourself from the deadly spark. हमें लाइटनिंग से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट हम लोगों को प्रिकॉशंस ज़रूर लेने की ज़रूरत है ताकि हम, हमें कोई इससे नुकसान ना पहुँचे। Spark that the Greeks knew about. तो स्पार्क जो ग्रीक्स को जिनके बारे में पता था। Ancient Greeks known, knew as early as 600 BC that when amber, amber is a kind of resin, एक चीज़ होती है, was rubbed with fur, it attract light objects such as hair. तो, अ, एम्बर एक फर होता है, एक रेजिन होता है, अगर वो फर पे मतलब किसी कपड़े टाइप की चीज़ों पे उसको घिसा जाए तो कुछ चिड़चिड़ाहट टाइप की, लाइट टाइप की निकलती है। आप लोग जब सर्दियों में कपड़े उतारते हो, लाइट ऑफ होती है तो कुछ बिजली मतलब आपकी जो है ट्यूबलाइट वगैरह सब बंद है, अंधेरा है रूम में, आप अपना स्वेटर उतारोगे ना तो आपको भी कुछ चमचम होती हुई लाइट दिखेगी। You might have seen that when you take your woollen clothes या फिर पॉलिस्टर के क्लोथ्स, उतारते हैं, your hair stands on them, आपके जो बाल हैं उन पर खड़े हो जाते हैं। If you take off these clothes in the dark, आप लोग देखेंगे साउंड भी आती है और स्पार्क भी आपको दिखता है। 1952 में बेंजामिन फ्रैंकलिन एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे, उन्होंने शो किया कि lightning and the spark from your cloth are essentially the same phenomena. Lightning जो कि बिजली कड़क रही है या फिर बिजली हम लोग को दिखती है आसमान में और जो हमारे कपड़ों में से स्पार्क निकल रहा है, ये बिल्कुल एक ही फिनोमिना है। उसके बाद भी लगभग 2000 ईयर्स लग गए ये रियलाइज़ हम लोग को करने में कि ये सब चीज़ें किस तरीके से हो रही हैं। तो बूजू सोचता है wonder why they took so many years, ये सिमिलैरिटी उनको समझने में इतने साल क्यों लग गए। Scientific discoveries are result of hard work of many people, it can sometimes take a long time. तो कई बार क्या होता है, जो साइंटिफिक डिस्कवरीज होती हैं इनको करने में, चीज़ों को समझने में बहुत वक्त लग जाता है। We shall now study some properties of electric charge. We shall also see how they are related to lightning in the sky. तो हम कुछ एक्टिविटी समझेंगे, कुछ चीज़ें देखेंगे और ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि जो हम लोग देख रहे हैं ये आसमान में जो बिजली कड़क रही है उससे कैसे सेम है या फिर है ना। Let us perform some activities to understand the nature of electric charges. Electric charge का जो नेचर होता है ना, किस तरीके से वो वर्क करता है, उसके लिए हम कुछ एक्टिविटी देखेंगे। But recall first what you might have played as a game. When you rub a plastic scale on your dry hair, the scale attract very small pieces of paper. आप लोग करके देखिएगा, स्केल जो होता है जिससे हम लोग लाइन खींचते हैं, अगर आपके बालों में ऑयल नहीं है, आपने बाल धोए हैं, अपने बालों पे घिसिए उस स्केल को और छोटे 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 कागज़ के टुकड़ों को वो स्केल फिर अट्रैक्ट करने लगता है। चार्जिंग बाय रबिंग। तो take a used ball pen refill and rub it vigorously with a piece of polythene, bring it close to small piece of paper. तो मतलब आप एक पेन लीजिए, उसको पॉलीथीन पर रगड़िए और पेपर के पास लेकर के आइए। Take care not to touch the rubbed end of the refill with your hand और द मेटेलिक ऑब्जेक्ट। अपने हाथ से जिस एंड, जिस पार्ट को आपने मतलब घिसा है पेन के रिफिल के, उसको आप अपने हाथ से या फिर मेटल के ऑब्जेक्ट से मत छुइए और ये एक्टिविटी को रिपीट, रिपीट करिए बहुत सारी चीज़ों से। मस्टर्ड के सीड्स आप लोग उठाएँ करके देखेंगे तो घिसने से ना, मतलब आप पॉलीथीन पर एक जब पेन की रिफिल को घिसते हैं तो एक चार्ज वो जनरेट होता है और वो चीज़ों को अट्रैक्ट कर सकता है। When a plastic refill is rubbed with polythene, it acquires a small electric charge. Similarly, when the plastic comb is rubbed with dry hair, it acquires a small charge. These objects are called charged object. तो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स कौन से ऑब्जेक्ट होते हैं? जिनमें चार्ज होता है, मतलब किसी चीज़ पे घिसने की वजह से कुछ ऑब्जेक्ट चार्ज हो जाते हैं। In the process of charging the refill and the plastic comb, polythene and the hair also get charged. जब हम लोग अपने सूखे बालों को काट रहे होते हैं, कोम्बिंग कर रहे होते हैं, तो वो चार्ज उनमें डेवलप हो जाता है। Let's try to charge some other object that are familiar to you. कुछ और ऑब्जेक्ट्स को भी हम लोग चार्ज करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि रिफिल और पॉलीथीन और क्लोथ बैग है ना, और इसके अलावा बलून को, बलून ऑब्जेक्ट रब्ड, जिस पे आप लोग रब करते हैं, किससे रब कर सकते हैं? ड्राई हेयर, अपने सर पे आप बलून रब करेंगे तो भी वो चार्ज हो जाएगा। इरेजर को आप लोग अगर वूल पे रब करेंगे तो चार्ज मतलब हो जाएगा इस तरीके से। They Types of charges and their interaction. एक सेकेंड, यहाँ पे ना ये चार्ज नहीं होगा। Types of charges and their interaction, अलग अलग टाइप के चार्जेस और उनके क्या क्या इंटरेक्शंस होते हैं वो देखने हैं। We will select some object from table 15.1। 15.1 वाली जो टेबल थी इससे कुछ ऑब्जेक्ट हम लोग सेलेक्ट करेंगे नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए। इन्फ्लेट टू बलून, इन्फ्लेट का मतलब होता है आप दो बलून फुलाइए। Hang them in such a way that they do not touch each other. तो इस तरीके से आप लोग उन बलून्स को टांग दीजिए कि वो एक दूसरे को टच ना करें। Rub both the balloons with the woollen cloth and release them. इस तरीके से आप लोगों ने इसको टांगा है कि टच नहीं करे एक दूसरे को। फिर दोनों के दोनों बलून्स को आप लोग क्या करिए, उनके कपड़े से रब कर दीजिए और ऑब्जर्व करिए कि क्या हो रहा है। देखिए किस तरीके से मूव करने लगे हैं। Now let us repeat this activity with the pen refill. Pen की रिफिल से भी, पेन की रिफिल दोनों रगड़िए, दो अलग अलग रिफिल रखिए और उनको वूलन क्लोथ से रगड़िए। क्या होगा, प्लेस के, और उनको ग्लास के टम्बलर में, मतलब इस तरीके से कांच के ग्लास में रख दीजिए। Rub the other refill also with polythene. तो पॉलीथीन से जो है एक रिफिल को रब करिए और दूसरी को भी रब करिए। Bring it close to the charge refill, ठीक है, दोनों रिफिल को पास ले आइए जो कि आप लोगों ने रब की हुई हैं। Be careful not to touch the charge end with your hand. तो जो पार्ट चार्ज हुआ है उसको हाथ से मत करो, करंट टाइप का लग सकता है। Is there any effect on the refill in the tumbler? Tumbler पे जो रिफिल है उस पर क्या कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो यस पड़ता है। Do the two attract each other और रिपेल ईच अदर, क्या एक दूसरे के पास आ सकती हैं? कोई भी पॉसिबिलिटी है, पास भी आ सकती हैं और हो सकता है एक दूसरे से दूर भी चली जाए। इस एक्टिविटी में हम लोगों ने दो ऑब्जेक्ट्स को क्लोज लेकर के आए हैं, तो सेम चार्ज दोनों में जनरेट हुआ है। जब भी सिमिलर चार्जेस होते हैं, जैसे कि पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज अगर दोनों में जनरेट हुआ है तो ये एक दूसरे से दूर चले जाएंगे। Same charges repel each other, ठीक है। When object, what happens if the charged object made of different material are brought close to each other. अगर देखो, अगर एक बलून है और एक ये है रिफिल है, तो ये दोनों एक दूसरे के पास आएंगे, ठीक है। तो डिफरेंट चार्जेस जो हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करते हैं, एक दूसरे को दूर करते हैं। तो unlike charges attract each other, मतलब पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज अगर होगा तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। और पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज जो होगा वो एक दूसरे से दूर जाएगा। इसी तरीके से निगेटिव निगेटिव चार्ज भी एक दूसरे से दूर जाएंगे। तो समराइज़ करना ऑब्जर्वेशन को, charge balloon repel a charge balloon. तो जो दो चार्ज बलून होते हैं ना वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ठीक है। और बट चार्ज बलून जो है वो रिफिल को अट्रैक्ट करेगा, चार्ज रिफिल दूसरी रिफिल को जो है वो रिपेल करेगी। रिपेल करने का मतलब होता है दूर करना, अट्रैक्ट करने का मतलब होता है दोनों पास आते हैं। Does it indicate that the charge on the balloon is of different kind? हाँ ठीक है, अगर बलून है और एक रिफिल है और ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे के पास आ रहे हैं, इसका मतलब है कि दोनों में अलग अलग टाइप के चार्जेस अवेलेबल हैं।
इससे हमें पता लग जाता है। तो सेम काइंड ऑफ चार्ज जो होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, सॉरी हाँ, सेम काइंड के चार्ज एक दूसरे को रिपेल करते हैं और जो डिफरेंट काइंड के चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। It is a convention to call the charge acquired by glass rod when it is rubbed with silk is positive. तो एक कन्वेंशन हम लोगों ने बना ली है कि, अ, जो ग्लास की रॉड है अगर हम लोग उसको सिल्क से घिसेंगे, मतलब एक ग्लास रॉड है और ये सिल्क का कपड़ा है, ग्लास की रॉड को अगर हम लोग सिल्क के कपड़े पे घिसेंगे तो हम लोग कहेंगे कि भाई इस ग्लास की रॉड ने तो पॉजिटिव चार्ज को एक्वायर कर लिया है। तो ग्लास की रॉड का चार्ज हम लोग कौन सा मानते हैं कि भाई इस ग्लास की रॉड ने जो है वो पॉजिटिव चार्ज एक्वायर कर लिया है। The other kind of charge जो है दूसरे तरीके का चार्ज निगेटिव होता है। It is observe then when a charge, ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि charge glass rod is brought near a charge plastic straw rubbed with polythene, there attraction, there is attraction between the two. तो हम लोगों ने ये नोटिस किया है कि जो चार्ज ग्लास रॉड होती है उसको जब हम लोग प्लास्टिक के स्ट्रॉ के पास लेकर के आते हैं जो कि हमने पॉलीथीन से रब किया था, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसका मतलब दोनों में सिमिलर चार्जेस नहीं है, अलग-अलग चार्जेस है, क्योंकि ऑपोजिट चार्जेस या फिर different charges attract each other और similar charges repel each other. ठीक है, तो इसका मतलब है अगर हम लोग ये माने कि जो सिल्क के कपड़े पे हम लोगों ने रॉड घिसी थी तो उसमें पॉजिटिव चार्ज आ गया था और प्लास्टिक पे हम लोगों ने जो रिफिल घिसी थी उसमें निगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि तभी एक दूसरे को अट्रैक्ट कर पाएँगे। तो electric charges generated by rubbing are static. तो इलेक्ट्रिक चार्ज जो हम लोग रब करके, अ, लाते हैं, यानी कि रबिंग करने के बाद हम लोग जो इलेक्ट्रिक चार्ज जनरेट करते हैं उस तरीके के इलेक्ट्रिक चार्ज को हम लोग कहते हैं कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज है ये एक स्टैटिक चार्ज है। They do not move by themselves, वो जो चार्जेस होते हैं ना वो खुद से मूव नहीं करते। When charges move they constitute an electric current. जब अलग-अलग चार्जेस जो है ना वो मूव करते हैं तो हाँ, क्या बनता है, चार्जेस जब मूव करते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। You have been reading about electric current since six class से आप पढ़ रहे हो इलेक्ट्रिक करंट के बारे में। The current in a circuit which makes a bulb glow. तो, अ, सर्किट में अगर करंट जा रहा है और उससे जो है बल्ब जल जा रहा है, और the current that makes a wire hot, और करंट जो है heating current, heating, heating effect of electric current होता है। अगर करंट पास हो रहा है और वो वायर जल जा रहा है तो हम लोग समझ में आ रहा है कि भाई चा-, करंट जो है वो फ्लो कर रहा है। तो भाई चार्ज जो है वो मोशन जब करते हैं तो उससे क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है। अब ये जो है ना आगे का जो चैप्टर है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.